नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे NIT Jamshedpur के एडमिशन प्रोसेस के बारे में कि कैसे आपको एडमिशन प्रोसेस करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, कैसे प्रोसीड करना है, ठीक है। सारी अपन तीन स्टेप में बात करेंगे कि अगर मुझे CSAB या JoSAA में अगर सीट अलॉट हुई है तो मुझे कैसे इसका एडमिशन प्रोसेस वगैरह करना है। तो देखो, ये प्रॉपर जो एडमिशन प्रोसेस है इसकी तीन स्टेप्स हैं। सबसे पहला ये है कि आपको ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म भरना है और Document Upload करना है। और स्टेप टू में आपको फ़ी रजिस्ट्रेशन या जिसको अकाउंट ऑफिस रजिस्ट्रेशन भी कहते हैं, जो हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करके जो फी रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है, स्टेप टू के अंदर। और ये जो हंड्रेड रुपीज़ है वो जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी दोनों कैटेगरी के स्टूडेंट को ये फी रजिस्ट्रेशन हंड्रेड हंड्रेड रुपीज़ का करना है। और स्टेप थ्री में जो है रिमेनिंग FEE PAYMENT, तो ये जो नाइनटीन थाउजेंड जो है FEE PAYMENT, ये सिर्फ जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस स्टूडेंट को करना है, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट को नहीं करना है। तो ये तीनों स्टेप्स जो हैं वो NIT Jamshedpur के एडमिशन प्रोसेस में, तो वो कैसे करना है सारी चीज़ें अपन इसमें बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि filling of online admission form and document uploading, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पर यही चीज़ भी लिखी हुई है, जिस नोटिस को पढ़ोगे जो अभी छब्बीस नवंबर को NIT Jamshedpur ने लिखा है, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ें मेंशन करी है उन्होंने कि आपको candidates who have secured the admission in NIT Jamshedpur in online mode through JoSAA 2020 web portal special round are required to pay the remaining fee, और फी वगैरह मैंने आपको बता दिया। इसके बाद ये the fee should be deposited through the dedicated link, और 28 नवंबर से 30 नवंबर के बीच में वो लिंक आ जाएगी। तो उस लिंक पर अपने को क्या बोलते हैं, इसका जो FEE PAYMENT है वो पूरा अपने को करना है, ठीक है। अभी बात कर लेते हैं जो स्टेप वन में, स्टेप वन में जो ऑनलाइन एडमिशन फॉर्म वगैरह है वो कैसे फिलअप करना है। तो देखो उसके लिए किस लिंक पर जाना है आपको, यहाँ पर ये लिंक दिख रही होगी, link for online admission form and documents to be uploaded. तो यहाँ पर ये जो लिंक है, आप इस पर जैसे इस लिंक पर क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। तो उस लिंक पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर में आपको अपना जेईई मेंस का एप्लीकेशन नंबर लिखना है और ईमेल आईडी पे जो आपने जेईई मेंस के रजिस्ट्रेशन के टाइम्स पे आपने जो ईमेल आईडी दी थी वो ईमेल आईडी आपको यहाँ पर डालनी है और लोअर केस में डालिएगा आप यहाँ पर, ठीक है, मतलब जैसी जीमेल आईडी होती है उसी ईमेल आईडी में अपने को डालना है। और इनरोलमेंट नंबर और ईमेल आईडी डालने के बाद यहाँ पर आप सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा। जैसे सबमिट पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा और आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। तो यहाँ पर आप ओटीपी डाल के लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आपके सामने ऐसा विंडो ओपन हो जाएगा जहाँ पर आप न्यू एडमिशन पर क्लिक कर दीजिएगा। न्यू एडमिशन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे आपको बहुत सिंपल सिंपल डिटेल्स डालनी है, अपना नाम वगैरह, मदर्स नेम, ये सारी डिटेल्स आप बहुत आसानी से फिल कर लेंगे, ठीक है। इस फिल करने के बाद फिर और भी यहाँ पर डिटेल्स है एडमिशन डिटेल्स में, ठीक है, और एडमिशन डेट में जिस दिन आप फिल कर रहे हो उस दिन का डाल देना, ठीक है। और यहाँ पर सारी जो मतलब जो आपकी यहाँ पर एग्जाम नेम में आप जेईई मेन सेलेक्ट कर लेना और ऑल इंडिया रैंक वगैरह जो भी आई है सारी यहाँ डिटेल वगैरह डाल देना। इसके बाद फिर जैसे यहाँ पर आ, सारी अपनी डिटेल वगैरह डाल दोगे, ठीक है, यहाँ पर डिटेल वगैरह डालने के बाद प्रोसीड पर क्लिक करते हैं। जैसे प्रोसीड पर क्लिक करोगे ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर जो भी डिटेल्स वगैरह और डिटेल्स मांग रहा होगा तुम्हारा स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन, तो यहाँ पर अपना ये सारे details, father name, father's office number, enrolment number, ठीक है, एनरोलमेंट नंबर में जेईई मेंस का एप्लीकेशन नंबर, यहाँ सारी डिटेल्स अपनी, फादर्स नेम, मदर्स नेम, सारी जो भी मतलब सिंपल सिंपल डिटेल्स है, ब्लड ग्रुप में जो भी तुम्हारा ब्लड ग्रुप है, डेट ऑफ बर्थ में अपनी सारी डिटेल्स यहाँ पर फिल कर देना, सिंपल सिंपल डिटेल्स है। उसके बाद फिर नीचे आओगे तो नीचे आने के बाद यहाँ पे permanent address and local address and guardian address पूछ रहा होगा, तो जो भी तुम्हारा एड्रेस वगैरह किस सिटी में रहते हो, किस स्टेट में रहते हो, ये सारी डिटेल्स यहाँ पर डालना है अपने को। फिर यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन, तो जो भी अपन ने जोसा के टाइम पे जो मेडिकल सर्टिफिकेट बनवाया होगा ना, उसमें जो भी डिटेल्स लिखी थी वो सारी डिटेल्स यहाँ पर डाल देना, हाइट कितनी है, वेट कितनी है, ठीक, ये पूरा प्रॉपर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर बैंक और बैंक अकाउंट नंबर भी पूछ रहा होगा, तो ये भी आप तुम डाल देना, अगर तुम्हारा नहीं है तो अपने पेरेंट्स का यहाँ पर डाल सकते हो। हाँ, ये सारी डिटेल्स हो जाएगी। उसके बाद पर्सनल इन्फॉर्मेशन मैंने बता दिया। उसके बाद एंट्रेंस एग्जाम स्कोर्स में, तो एग्जाम नेम में जेईई मेन सेलेक्ट कर लेना और ऑल इंडिया रैंक वगैरह जो भी तुम्हारी आई है वो सब सेलेक्ट कर लेना। इसके बाद देखो जो चीज़ नहीं है ना वहाँ पर तुम सिंपली जीरो लिख सकते हो, ठीक है ना, सिंपली जीरो लिख देना जो भी चीज़ नहीं है। जैसे अभी इसका जो गाइडलाइन है, गाइडलाइन में तो लिखा हुआ है कि आप ट्रिपल जीरो लिख दो, जहाँ पर कोई भी चीज़ आपकी अगर आपके लिए एप्लीकेबल नहीं तो उसमें ट्रिपल जीरो लिख देना आप, ठीक ठीक, ये पूरी डिटेल हो गई। इसके बाद फिर नीचे और आओगे तो यहाँ पर पूछ रहा होगा अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर, तो यहाँ पर अपने को जेपीजी डॉट जेपीजी फाइल में फाइव हंड्रेड के बी से कम होना चाहिए और अपने को यहाँ पर फोटो अपलोड करनी है अपनी, और यहाँ पर सिग्नेचर भी अपलोड करना है, ये दोनों अपने को सिग्नेचर अपलोड कर दिया। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट्स नीचे आओगे तो अपलोड डॉक्यूमेंट्स में यहाँ पर सर्टिफिकेट्स वगैरह मांग रहा होगा ये, ठीक है, कि document size should be less than five hundred K B, यहाँ पे टेंथ का करना है, ट्वेल्थ का करना है। इसके बाद फिर अगर बात करें कि ये सारी डिटेल्स अपने के लिए कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह सब अपने अपलोड कर दिया। अपलोड करने के बाद यहाँ पर फिर सबमिट पर अपने को क्लिक करना है, ठीक है। ये सब करने के बाद सिंपली यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर तुम्हारा प्रोसेस वगैरह जो कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पे बैक टू लॉगिन पेज पर क्लिक करोगे तो वापस वो लॉगिन पेज पे आ जाओगे। तो ये थी पूरी प्रोसेस, ये थी पूरा स्टेप वन कि आपको मतलब कैसे जो है इसका जो है एडमिशन प्रोसीजर है वो पूरा आपको करना है, कैसे अपने को पूरा एडमिशन प्रोसेस वगैरह करना है। जो स्टेप वन था, स्टेप वन मैंने आपको बता दिया। अब बोलोगे भैया जो पीडीएफ वगैरह है ये मुझे कहाँ पर मिलेगी, ये जो पीडीएफ वगैरह जिसमें सारी डिटेल्स लिखी हुई हैं ये अगर मुझे चाहिए तो ये कहाँ मिलेगी? तो देखो इसके लिए सिंपली अपने को NIT Jamshedpur है उसकी वेबसाइट पर जाना है और यहाँ पर जैसे आ जाओगे तो ये वाली सबसे पहली लिंक है, वहाँ पर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद ऐसा पेज ओपन हो जाएगा, नोटिस में जाना, ठीक, यहाँ पर नोटिस ऑप्शन है, नोटिस में जाओगे, नोटिस में जाने के बाद फिर यहाँ पर BTech admission through JoSAA twenty twenty special round, इस पर क्लिक कर देना। इस पर क्लिक करने के बाद ये जो पीडीएफ है वो तुम्हारी डाउनलोड हो जाएगी, ये वाली, ठीक है। और, और अगर ये पीडीएफ वगैरह मैं अपने Telegram Channel पे भी अपलोड कर दूंगा, Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो अगर ज्वाइन करना चाहते हो तो, ठीक है। सिंपली क्या करना है, टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से और सिंपली यहाँ पर सर्च कर लेना Shobhit Pal, ठीक है। यहाँ सिंपली Shobhit Pal सर्च करोगे तो यहाँ चैनल आ जाएगा और वहाँ पर सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स वगैरह सारा इंपॉर्टेंट मटेरियल जो है वो यहाँ पर आपको अवेल करा दिया जाएगा, ठीक है। तो इसको यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हो। यहाँ पर जैसे अभी वी एन आई टी नागपुर का मैंने पीडीएफ वगैरह डाला था तो वैसे ही इसका भी अभी nit Jamshedpur का भी डाल दूंगा और जो भी इंपॉर्टेंट स्कॉलरशिप वगैरह सभी कुछ भी इंपॉर्टेंट पीडीएफ आती है तो यहाँ पर आपको मिल जाएगी, तो ठीक है। ये पूरा मैंने प्रोसेस बता दिया आपको कैसे क्या करना है। अच्छा, अब ये जो था भैया स्टेप टू और स्टेप थ्री का क्या करना है, देखो स्टेप टू स्टेप थ्री के लिए जो डेट दी हुई है वो आपको ट्वेंटी एट नवंबर को आपको करना है, ठीक है ना। ट्वेंटी एट नवंबर से थर्टी नवंबर की जो FEE PAYMENT वगैरह वो करना है, तो वो डेट आन दो, उस पर भी मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बना देंगे। अभी के लिए सिर्फ इतना था कि आपको इस लिंक पर क्लिक करके जो भी Document Upload और एडमिशन प्रोसेस करना है, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।